नमस्कार दोस्तो एक्साम साकना आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके लिए नई वीडियो लेका हैं जिसमें हम पढ़ेंगे स्टक्चर अनालसिस का एक बहुत इंपोर्टन टॉपिक जो है डिटर्मिनेसी एन इन डिटर्मिनेसी इस टॉपिक के बारे में अगर आपको 2-3 Marks के आपसे इस टॉपिक से कुष्चन पूछ ले जाते है डिटर्मिनेसी ऑर इंटर्मिनेसी लास्ट ऍेयर 2018 में नहीं पुछ बहुत जबार 2019 में इस टॉपिक से कुष्चन आने के चांसी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते है 2017 में इससे 3 मास्ट का पुछ गया था निकालना कितना आसान है इस वीडियो के माध्य हम से आप ट्राइ करूंगा कि आप जितनी आसानी से इस टॉपिक के समझ पाए उतना जादा अच्छा है योई है हम जो पढ़ते हैं हम इसको देखते हैं से देखने के point of view से हम छोटी मोटी गलतियां कर देते हैं अगर हम इसको practical way से समझें प्रैक्टिकल ही समझेंगे तो इसमें कोई भी गलती करने की गुंजाई समसे नहीं बचेगी तो मैं कोशिश करूँगा आप practical way में जिस way तक मैं समझानी कोशिश करूँगा आप उस topic को सम इस अगर की बात की जाए तो दोस्तों यह इस ट्रॉक्टर आपको दिया है और पूछले जाए क्या यह स्ट्रॉक्टर डिटर्मिनेंट है या नहीं है तो वर्ड मैं ने इस्तेमाल किया डिटर्मिनेंट कि अगर हम इसको हिंदी मेंनिक देखें डिटर्मिनेंट का मतलब क्या मैं इसको इसली डिटर्मिनेंट कर पाऊंगा तो हम एक किसी भी स्ट्रॉक्टर की क्या क्या चीज़े निगाल जैसे हम सपोर्ट रियक्शन्स निकालते हैं हम मेंबर्स के अंदर जितने भी मेंबर्स अगर हम इन चीज़ों को इसली निकाल ले जो हमारी गीवन इक्वेशन्स हैं उनकी रियक्शन्स निकालते हैं इस स्ट्रॉक्टर को क्या कहा जागा कहा जाएगा डिक्वेशन्स का मतलब यह इस स्ट्रॉक्टर को हम बाद में एक बार फिर से देखेंगे कि निकालना कैसे आप सीखो गया आप ईजली निकाल सकते हैं तो मैंने एक बात यहां पर गई important कि अगर हम जितनी भी इक्वेश static equilibrium की बात करें अभी हम static equilibrium की बात करें वो देखेंगे क्यों करें static equilibrium की जितनी भी conditions है अगर उनकी मदद से are sufficient sufficient to analyze the structure तो उस structure को हम कहेंगे डिटर्मिनेंट structure वो structure कौन सा है हमारा डिटर्मिनेंट structure है अगर हम easily condition of static equilibrium की help से जो कि यहां पर आपको दिखाया गया है कि यह static equilibrium जो मैंने यहां लिखा है वर अगर इसकी help से अगर हम इस पूरे structure को easily determined कर ले तो यह statically determined structure है मैंने word use कैस्टर्मिनेंट structure ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि आप इसको easily calculate कर ले analyze कर ले तो यह determinant है निधारित किया जा सकता है तो देखते हैं दोस्तों कैसे हम इसको easily calculate और निधारित कर सकते हैं easily calculate करने के लिए आपको इसको दुबारा अच्छे से समझना पड़ेगा अगर आपको लगता है कि मैं थोड़ा धीरे बोलू तो आप स्पीड बढ़ा सकते हैं नीचे से इसकी सैटिक में जा के आप स्पीड बढ़ा के इसको देख सकते हैं और अगर आपको लगता है कि मैं थोड़ा तेज बोल रहा हूं तो आप इसकी स्पीड स्लो भी कर सकते हैं समझने के लिए मैं बहुत आसान तरीके से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं ताकि आप समझ पाएं मान लो आपको एक बीम दिया हुआ है Just simply supported beam आपको दिया हुआ है तो जैसे कि आप जानते on única सिंप self supported जो है यहा से पिन joint है यहां से rollor joint आपके दो reactions देते इ partial rayations के बारह में पी आपकव भूभी कि कॉंसे 섹्पोर्ट से में कितनी reactions मिलने वाली है और roller support से हमें एक reaction मिलती है तो कुल unknown कितने है अगर मैं सिर्फ variable निकालने की बात करूँ या अगर यह a point है यह b point है तो मुझे क्या-क्या निकालना है भी a निकालना है h a निकालना है और साथ के साथ मुझे b b निकालना है reaction vertical reaction at b vertical reaction at a horizontal reaction at a यह सब मुझे यहाँ पर determinant करना है तो मिरे पास unknown कितने है तो number of unknown तो यह maths का पहला rule है नमबर of unknown कितने मिरे पास तीन unknowns है और अगर मैं कहूं static equilibrium यह भी आपको अच्छे से टीम में बताने वाला हूं कि static equilibrium equations कितनी है कैसे है तो static equilibrium equations यहाँ पर कितनी है तीन तो हमें पता है कि अगर हमारे पास तीन unknowns है तीन unknowns है और तीन ही हमारे पास equation है उनको solve करने के लिए तो यह easily solve हो जाएंगे इसलिए इनको क्या कहा जाएगा determinant structure इसलिए इसको क्या कहा जाता है determinant structure तो maths का सबसे पहला rule है कि जितने number of variables उतनी number of equation अगर हमारी form हो जा रही है तो हम सारे के सारे variables को easily determinant कर सकते हैं अगर जितने number of variables हमारे हैं उतनी equation हम नहीं बना सकते तो हम उनको कभी भी solve नहीं कर सकते उसी चीज़ को कहा जाता है in determinant structure तो आए देखते हैं कोशिश करते हैं कि यह क्या है तो अलग-अलग supports के अलग-अलग देखने की कोशिश करते हैं जितने भी हमारे equations हैं तो topic है number of unnonce हम देखेंगे किस में कितने unnonce हैं अगर बात की जाए fixed support सबसे पहला कौन सा हो गया आपका fixed support कुछ इस परकार होता है यह आपका beam होगा या आपका column की बात कर लिए जाए तो कुछ इस परकार आपका column होगा और column के नीचे यह आपका क्या होगा fix support यानि कि हमने इसको यहां से fix कर दिया अगर fix की बात कर दी जाए बिल्कुल fix कर दिया तो दोस्तों आप से में एक चीज कुछ चूंगा अगर यह beam आपके सामने है इस beam को इस वाले beam को अगर मैं इधर को खीचना शुरू करूँ तो क horizontal reaction यहां से क्योंकि यह इसको allow नहीं कर रहा है कि यह वाला beam जो जिसकी मैं बात कर रहा हूँ यह beam यहां से बाहर निकल जाए इसी तरह अगर मैं इस beam की बात करूँ यह beam अगर मैं उपर को उठाने की कोशिश करूँ इस beam को अगर उपर को pull करने कोशिश करूँ क्या यह इस इस जगह से बाहर निकल जाएगा नहीं निकल पाएगा तो उसी तरह यहाँ पे भी एक रियक्शन दे रहा है यह बीम जिसको मैं क्या कहूंगा वर्टिकल रियक्शन और उसी तरह अगर दोस्तों मैं आपसे पूछ ले जाओं तो क्या यह रोटेट कर पा रहा है अगर मैं इ आपको मोमेंट रियक्शन तो मैं यहां से कह सकता हूं तो फिक सपोर्ट के बास नंबर ओफ अनौन्स कितने हैं फिक सपोर्ट के नंबर ओफ अनौन्स कितने हुए आपके तील दूसरी बात कर लिए जाए दूसरा अब हम देखते हैं हिंड जोइट या फिर pin जोइट pin यानि के कील जैसा जितने भी कील से गर दिए काबले की मदद से बॉल्ड की मदद से गर दिए तो वो सब क्या होते हैं हमारे हिंड जोइट और pin joint, किसा दिखाई देगा आपको pin joint और pin joint अगर आप beam की बात करो तो beam में ऐसे भी हो सकता है यह pin joint, यह पे pin show कर दिया हमने यह pin show कर दिया यह फिर एक beam में कुछ इस परकार भी हो सकता है यह और अगर एक column की बात कर ली जाए तो column में भी कुछ इस परकार हो गए तो यह आपका pin joint column हो गया यह beam हो गया यह तीनो cases में एक जैसे अगर हम यहाँ पर भी reaction की बात करें तो फिर से वही अगर इस beam को मैं इधर को खीचने की कोशिश करता हूँ तो क्या यह अपनी जगे से निकल पाएगा तो नहीं निकलेगा यह क्या कर रहा है यहाँ पर एक reaction दे दी इसने horizontal reaction उसी तरह अगर इस beam को मैं उपर उठाने की कोशिश करूँ उपर उठाने कोशिश करूँ तो क्या यह उठाएगा नहीं उठाएगा तो यहाँ पर क्या आगई आपकी एक vertical reaction अगर इसको मैं moment देने की कोशिश करता हूँ तो यह easly आप अपनी finger को देख सकते हो आप finger को बाहर को खीचिने कोशिश करूँ तो आपकी finger बाहर को नहीं खीचेगी आप अपनी finger को ऊपर उठाने कोशिश करूँ तो आपकी ओंगली finger उपर को नहीं उठाएगी तो यहां पे सिर्फ कौन-कौन सी मूमेट मिली हमको, एक तो H मिली और एक का मिली V, तो यहां से मैं कह सकता हूँ, number of unknowns कितने हो गई, इस case में 2, यहां पे number of unknowns कितने हो गई आपके, 2, अब बात करते हैं, roller support की, roller support, roller support कुछ इस परकार होता है, अगर beam की बात किये जाएं, तो यहां पे roller ऐसे show करके, ऐसे भी roller बन जाता है, आपको ऐसे भी show करके दिखा सकते हैं, यह भी roller support ही है, तो यह कुछ इस परकार का, अगर roller support आपको दिया हुआ हो, तो roller support के case में कितनी reaction लगते हैं, तो उसी तरह आगर मैं देखूं, roller support का मतलब यह है, कि यह जो beam है, उपर से कुछ इस परकार है, इसके उपर roll कर सकता है, यह easily roll कर सकता है, यहां पे, तो यहां से अगर मैं बात करूँ, तो इसको इधर को खीचू, तो यह beam इधर को भी खीच जाएगा, और अगर इधर को पुश किया ज आपको कौन सी reaction मिलेगी, वर्टिकल रियक्शन, तो यहां पे वर्टिकल रियक्शन तो है, लेकिन होरिजोंटल रियक्शन क्या है, जीरो, और साथ के साथ, अगर मैं इसको गुमाने कोशिश करूँ, तो यह easily move हो जाएगा, यह भी, ऊपर नीचे easily move हो सकता है, तो यहां प अनोन्स rollers support की case में क्या हो गया, एक, नेक्स अगर हम बात कर लें, फॉर्थ की, एक और परकार का support है, वो भी roller type है, आपका roller कूछ इस परकार हो गया, उसको rigid roller support कहते है, raised roller support, रिज्ड रोलर सपोर्ट में आपको देखने को मिलेगा कि यह वाला सपोर्ट यहां से रिज्ड है रिज्ड मतलब पूरा इस वाली प्लेट के साथ जो यह प्लेट आपको दे रखे इसके साथ काफी सकती के साथ अटेज किया गया है है पूरा रिज्ड है यहां से पिन की तरह है इस पह पिन जो पिन जॉइंटर है उसकी तरह है तो यहां से क्या मिल सकता अबको अगर मैं इस बीम को इधर को रोल करणी कोशिशिक कर gloss यह रोल तो हो सकता है इसको मतलब होरिजॉटल रिएक्शन तो नहीं दी एस। क्या है इसमें 0 है लेकिन अगर इसको नीचे करने की कोशिश करो अगर नीचे दबा देता हूं तो नीचे से एक reaction देतेगा जिसको क्या कहेंगे वर्टिकल रेक्शन साथ के साथ अगर मैं इसको करने कोशिश करो तो यह o canțava अगर जिसे भी माना कर देगा क्योंकि यहां से क्या 처럼 शे टो यहां से एक reaction मिलेगी आपको अंबस तो यहां पर कुल मिल यहां कितनी इक्जिन मिल्ए आपको इक वॉटिगल एक्शन मिलगी एक एम मिल गया, तो यहां पर आपके Unnowns हो गए, दो. तो यहां से समझ में आ गया आपका, समझ में आ गया होगा आपको कि कितनी Unnowns होती है, किस Case में, तो साथ के साथ अब सीख लिते हैं, अगर आपके पास ये है. तो अगर हम Rough Sketch बनाए, तो fix support के unknown हो गए आपके fix support में unknown हो गए तीन बात कर लिजाए pin joint, hint joint कुछ भी लिखा जाए आपको pin support, hint support तो उसके अंदर कितने हो गए आपके दो बात की जाए roller support की तो roller support के अंदर आपके हो गए एक और बात की जाए result roller support result roller support result roller support में कितनी हो जाते हैं आपके दो फिर से तो यह है आपकी number of unknown, इनकी बात कर लिजाए तो इन सभी को गाता है number of unknown, यह आपके पूरे टॉपिक में बहुत जादा helpful है तो बात किया जाए इन में से static equilibrium conditions अब हम बात करेंगे static equilibrium conditions static equilibrium conditions तो दोस्तों किसी भी equation को solve करने के लिए हमें variables को solve करने के लिए equations की जोर्थ पड़ती है उन्ही equations को कहा गया static equilibrium condition और या फिर आप नाम यूज़ करते हैं static equilibrium equations भी कह सकते हम क्योंकि हमें equations की जूर्थ पड़ेगी तो एक point पर किसी भी point में मालो यह मेरा fix support ही है fix support में मुझे अगर यहाँ पे कोई भी reaction निकालने है आपको vertical reaction निकालने है यह तीन equation तो चेक करते हैं कौन कौनसी equation अगर मैं 2D geometry की बात करूँ 2D geometry में हम कुछ इस परकार देखते हैं यह आपका 2D है यह x axis है यह y axis है तो आप कैसे लगा सकते हो summation f x x direction में जितने भी force है उनका sum अगर 0 करके आप x की value निकाल सकते हो यहाँ से अगर मैं कहाँ summation f y equals to 0 y यानि के y direction में जितने भी force है तो y direction में यह क्या है आपका vertical force इवन इस beam पे जितने भी forces उपर वो लगा के अगर उनकी value static 0 करके आपकी दूसरी condition मिल भी तो यहाँ से 2 value तो निकल गई आपकी कौन कौन सी h की value आपने निकाल ली बी की value यहाँ से निकाल ली अगर m निकाल ला है moment निकाल ला है तो आप summation m z direction में 0 लगा के moment भी यहाँ से निकाल लोगे तो जब आप यह तीनों के तीनों निकाल ले तो आप कह सकते हो कि आपका यह determinant है तो मैं कह सकता हूँ कि एक fix support जो एक fix support होता है यह हमेशा क्या होता है determinant support होता है एक fix support always determinant support होता है तो इसी लिए इस पूरे वीडियो में मेरा हमेशा जोर रहेगा कि आप इस चीज़ को समझ ले कि जो एक fix support है मेरा यह fix support determinant support रहने वाला है और जितने भी मेरे बाकी support होंगे चाहे वो roller support हो pin support हो उन सबको मैं क्या बनाने कोशिश करूँगा result support बनाने कोशिश करूँगा और जब उसको मैं fix support बनाने कोशिश करूँगा तो उनको मैं restrain करूँगा restrain करूँगा restrain करने के लिए यानि कि मुझे extra equations उनको देनी पढ़ेगी extra value मुझे देनी पढ़ेगी तो आप यहां से क्या पता लगा सकते हो कि टोड़ी के case में आपके जब भी हम टोड़ी की बात करते हैं तो आपके पास तीन equilibrium equations हैं equilibrium equations तीन equilibrium equations आपके टोड़ी के case में अगर 3D case देख लिया जाए 3D case देखने के लिए आपको 3D structure पर ध्यान देना पड़ेगा तो यह आपका 3D structure अगर बना दिया जाए तो यह हो गया आपका 3D structure यानि के यहां से आपको मिलने वाला summation fx equals to zero, summation fy equals to zero, summation fz equals to zero तो I hope समझ गई होंगे आप, 3 equation तो 3D के case में यह मिल गई मुझे मैं बात यहां पर 3D की कर रहा हूँ 3D में 3 equation कौन कौन से मिल गई summation fx equals to zero, summation fy equals to zero, summation fz equals to zero इसके अलावा summation mx equals to zero, summation my equals to zero summation mz equals to zero तो आप कह सकते हो 3D के case में आपके पास कितनी equilibrium conditions है आपके पास six equilibrium conditions है 3D के case में six equilibrium conditions हम 3D के case में पढ़ते हैं तो अगर आपको मैं summarize कर दो, इसको summarize करके लिख दे तो हमें पता चल जाएगा 3D और 2D के case में कितनी है तो for 2D we have three equations और three equations और तीनों की तीनों equilibrium equation कौन सी है summation fx equals to zero, summation fy equals to zero, summation mz equals to zero अगर मैं बात करता हूँ 3D की, तो 3D के लिए होगी हमारी six equilibrium equations summation fx equals to zero, summation fy equals to zero, summation fz equals to zero, साथ के साथ summation mx equals to zero, summation my equals to zero, summation mz equals to zero तो यह आपकी 6 equilibrium equations 3D के case में, 3 equilibrium equations 2D case में I hope आप समझ गए होंगे इतना तो अगर आपको यह वीडियो यहां तक समझ में ना है तो इसको दुबारा से repeat जरूर कर ले क्योंकि आने वाले topic इनी पर आधारित है बड़े से बड़ी बड़े से बड़ा frame बड़े से बड़ा structure आप easily analyze कर पाएंगे अगर आप इन चीजों को समझ गए तो तो दोस्तो अब हम बढ़ते हैं आपने topic की और हम बात कर देते हैं आपके static determination की और kinematic जो determination आपकी दो परकार की है यह दोस्तो नहीं बताया एक हो गई आपकी static determination या indeterminacy और दूसरी हो गई आपकी kinematic determination तो indeterminacy में हम दो परकार की देख रहे हैं एक static और एक हो गया kinematic तो spelling mind कर लेना तो उस्तो ठीक कर लेना अगर गलत हो जाती है एक होगी आपकी static दूसरी होगी kinematic अगर बात की जाए static indeterminacy structure determination है या indeterminacy तो हम सीख चुके हैं अभी अब हम बात कर रहे हैं indeterminacy तो static indeterminacy क्या है हमारी दो परकार की है या तो वह structure externally या वह structure क्या होगा externally static determine हो गया indeterminat हमने तो indeterminat निकालनी है या जिसे हम कहें degree of determination है तो हम क्या निकालेंगे structure की external static indeterminacy दूसरी चीज हम क्या निकालेंगे इंटेर मैं कि 2 से देखने वाले सब्सक्राइब करें एक साथ भी कर सकते हमारा इजी पर्शेPSTS आकि हम इस लिए जा जो structure हम देख रहे हैं उसके अभी तक force applied नहीं हुए कोई भी force applied नहीं हुआ ना तो क्या हम उसकी equations वगएर तो हम क्या निकालेंगे static indeterminate में तो हम कि जितनी भी reactions लगने वाली है वो सब किस में आ जाएगे आपके external में जितनी भी reactions लगने वाले और जो internal static की बात करें तो जो हमारे members है क्या उन members में जो भी axial force है क्या हम निकाल पाएंगे वो हम किस में बात करेंगे internal में static समझ में आ गया होगा static indeterminate की बात कब करूंगा मैं जब सिर्फ और सिर्फ structure level की बात करूँ और kinematic indeterminate की बात कब की जाएगी जब मैं structure की बात करूं जब उसके बाद force apply होने की बाद force का action नहीं देखेंगे हम kinematic में लेकिन force apply होने के बाद जो deformations वगएरा उसमें आने वाली है क्या उस time पे हमारा structure determinant है या indeterminate है वो सब हम देखें kinematic में तो अभी हम topic स्टार्ट करते हैं जिसके अंदर हम पढ़ेंगे static indeterminate structure अब हम पढ़ेंगे static indeterminate structure external indeterminate किसकी बात कर रहे हम structure indeterminate dse यह आप structure static की बात कर रहे है external में static की बात कर रहे है तो यह हो गया determination के लिए s4 static e4 external जब हम externally static determination निकालेंगे तो वो क्या है वो हम देखेंगे external अगर इसकी बात की जाए अगर आपको definition बता दी जाए external की तो एक structure कब कब आपका externally indeterminate होगा किसी भी structure की बात करें मालो एक structure हम बना लेते हैं structure बनाने के लिए नॉर्मली तीन तो नॉर्मली जब हमारी fix support में जब मैं 2D की बात कर रहा हूं 3D में यही ज्यादा हो जाती है 3D में 6 reactions लगती है तो total कितनी reactions लगे आपकी simply supported fixed beam में के अंदर तीन इधर लगी और तीन ही इधर लगी तो इसलिए इसकी external indeterminacy का मतलब है जब मैं इस structure को सिर्फ और सिर्फ support level पे देखूंगा ना कि उपर का यह structure consider करूंगा तो support level पे देखने के लिए जब मैं externally बात करो तो इस पूरे structure को क्या consider कर लूँगा वन यूनिट यह अपने आम में वन यूनिट है मुझे अंदर member level पे जाना ही नहीं मैं सिर्फ किस level पे देखूंगा external पे तो आपको मैंने अभी बताया 2D में equilibrium condition कितनी है 3 तो अगर आपको easily बताना है कि यह structure अब इसकी रिक्षन्स गिल लो कितनी है तो तीन तो आपकी यहां पे होगी तो टोटल कितनी रिक्षन्स होगी आपकी टोटल रियक्षन्स होगी 6 6-3 क्योंकि 3 equation ही आप इसमें से बना सकते तो आप 3 equation अभी भी आपकी बच गई जिनको आप solve नहीं कर सकते हैं, तो इसकी degree of indeterminacy कितनी होगी 3, और वो indeterminacy किसकी बात कर रहा हूं, मैं externally अभी, total की बात नहीं हो रही है, यहाँ पर externally की बात कर रहा हूं, तो degree of indeterminacy कितनी होगी इस structure की 3, सिर्फ मैंने externally check किया, तो आप इसको दूसरे तरीके से कैसे देख सकते हो, कि आपके पास 3 equation तो है, 3 equation आपके पास है, solve करने के लिए, तो उन 3 equation की मदद से आप कौन सा, यह वाला support तो easily solve कर सकते हो, क्योंकि 3 equation, लेकिन यह support अभी भी रह जेगा आपका, और इस support पे क जल जाएगा, आप सभी को ऐसे feeling आ रही होगी, कि आप किसी live class में बैठे हो, भले ही आप मुझे नहीं देख पा रहे हैं, आप एक live class की तरह बट रहे हैं, फिर भी दोस्तों, अगर आपको कोई problem रह जाती है, तो आप हमारे WhatsApp group से जुड़ सकते हैं, आप मुझे मेरे इस number आप मैसिज कर सकते हो, WhatsApp number है 9034361033, आप हमारे इस WhatsApp group से मिल सकते हो, आपनी query उसमें डाल सकते हो, हम सभी उसमें discuss करें लेंगे, कि आपकी query क्या है, तो 9034361033, यह आपके लिए WhatsApp group number है, आप इस पे मैसिज करें, आपको WhatsApp group में जोड दिया जाएगा, तो दोस्तों, आगे बढ बात कर लें, मालो एक बीम है, यह आपका बीम है, डाइगराम बाइड गरता है, इतनी अच्छी डाइगराम नहीं होती हम सिविल इंजीनियर्स की, यह तीन सपोर्ट्स आपके बीम के उपर लगाए, पहले हमने ट्रस देख लिया, आप फिर से हम क्या देख रहे हैं, बीम चेक कर लेते हैं, देखो, इसके उपर कितनी रियक्शन से गिन लेते हैं, एक फिक सपोर्ट है, एक, दो, तीन, तो मेरे पास 2D के केस में, तीन इक से सॉल हो गई, तो एक्स्ट्रक कितनी बच गई मेरे पास, एक एक एक्वेशन यहां बच गी, रोलर के केस में, एक एक एक्वेशन यहां बच गी, इन तीनों को मैं नहीं सॉल कर सकता, तो इसकी DOI कितनी हो गई मेरी 3, इसकी DOI हो गई 3, तो आप यहां से समझ गए होंगी कि external static indeterminacy कैसे निकालना है कि जिनको मैं solve कर सकता हूँ मैं इनको solve कर सकता हूँ तीन को तीन की मदद से इनको अलग कर दिया है इनको गिनना ही नहीं उसके बात जितनी भी बजगी मेरी वो किसमे आगे मेरी DOI 3 में नेक्स आपकी बात की जाए अगर बात करते हैं अब देखो एक और यह आपका मान दो मैंने अभी चेक आउट कर लिया हमने यह दूसरी problem अगर आपको तीसरी देखते हैं कुछ इस परकार दी होती है आपको दिया हुआ है यह simply supportive trust है तो आप पता सकते है इसकी degree of determination कितनी होगी तो degree of determination के लिए हमने अभी देखे है अन्नोंस तो अगर मैं अन्नोंस की बात करूँ तो आपके इस support पे pin joint पे कितने supports हैं यह दो अन्नोंस हो गए तो दो यहां से हो गए एक यहां से हो गया आपके पास condition कितनी है equilibrium की equilibrium की 2D की case में equilibrium condition कितनी होती है 3 और 3 ही मेरे यहां पर equation है कौन कौन सी होगी vertical equation यह horizontal reaction और यह vertical दूसरी equation तो यह सारी vertical equation तीनों की तीनों मैं किसके help से solve कर सकता है इसकी degree of determination मैंने कितनी बता दी 0 अभी फिर भी अगर आपको problem आ रही है और आप चाहते हैं कि sir इसका formula बता दिया जा तो DSE equals to number of unknowns जितने भी मेरे unknowns हैं उसमें से मैं क्या minus कर दूँगा जितनी भी मेरी equilibrium equations है number of equilibrium equations जैसे ही मैंने minus करी DSE में से वो मुझे क्या दे दे देंगे DSE degree of static external indeterminacy तो आप समझ गए होंगे external indeterminacy कैसे निकाली जाती है तो यहां से समझ में आगे और साथ के साथ मानलो आपको एक और support यहां मैं दे दूँ यहां पे अगर एक support और लगा दिया जाए रोलर ही लगा दिया जाए तो आप बता सकते हैं अब इसकी DOI कितनी हो जाएगा तो इस extra जुड़ने से अभी structure की DOI कितनी बंजेगी 1 degree यानि कि अभी भी इसके पास एक variable ऐसा बच गया जिसको मैं solve नहीं कर सकता है तो indeterminacy का सीधा सीधा मतलब यह होता है कि हम इसको अभी determinant नहीं कर सकते हैं निधारित नहीं कर सकते तो आपको यह concept तो समझ में आगे होगा अगर हम आगे बढ़े एक बार और देख लेते हैं कि तो यह structure आपको दिया हुआ है इस structure की degree of indeterminacy निकालने है तो आप degree of static indeterminacy कैसे निकालोगे इसकी तो साथ के साथ आपको पता होगा यहाँ पर कितनी reactions लगेगी 1,2,3 तो यह 3 तो मैं solve कर सकता हूँ easily इसके अलावा कितनी बच गई मिर बास तो यह pin joint है तो 2 तो यहाँ बच गई 1,2 यह roller support है तो एक यहाँ पर यह हो गई आपकी 3 यह आपका rigid joint है यहाँ पर ऐसे जो show कर रख है यह आपको show किया यह rigid joint करने के लिए तो रिजिल के हमने कितनी देखी थी 2 तो 2 यहाँ पर हो गई आप आपकी तो 4 5 तो आप इसकी सीधर सीधर बता सकते डिगिरी ओफ इन डिटम ने से कितनी होगी 5 नहीं जी हमें ऐसे समझ में नहीं आई फॉमले के हिसाब से बताओ तो फॉमले के हिसाब से करने के लिए आप क्या करोगे इन सभी को गिलो 3 2 5 और 1 6 और 3 यहां तक हमने सीख लिया और आप सभी को बता चल गया होगा डिग्री ओफ स्टैटिक एक्विलीबियम निकालने के लिए क्या फॉमला हो गया आपका TSE equals to R minus R minus या कहो R minus S या कुछ भी कह सकते हो number of announce जितने भी variable है वो कितने एक्सेस में हैं किस से number of equilibrium equations है अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो like जरूर करें और अपने valuable feedback कमेंट के माद्यम से हमें जरूर दे क्योंकि दोस्तों मुझे पता है आप सभी के message बहुत आ रह आपका इतना प्यार और हमारे चैनल के प्रती इतना लगाओ देखकर क्योंकि आप सभी को मेरे इस पढ़ाने के तरीके से मजा आ रहा है तो उसका ताहे दिल से सुक्रिया और ज्यादा वीडियो को एप्रिशेट करें ताकि मैं और ज्यादा से ज्यादा वीडियो डालबा कि यह वीडियो आपके वेल्डियोबन है तो इसको लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें जो भी बीडियक कर रहे हैं आने वाले टाइम पर और वीडियो के साथ फिर से हाजिर होंगा अभी हमने इसमें डिग्रियो औफ सैटिक एक्विलिवियम अब तक के लिए धन्यवाद